आपने गाय का दूद तो जरूर पिया होगा जाहिर है भायस का भी पिया होगा आपको इस दूद के फायदे भी पता होगे लेकिन आप में कितने लोग हैं जो बकरी का दूद पीते हैं शायद बहुत कम लोग होगे लेकिन बक्री का दूद आयुर्वेद में अमरित माना जाता है योकि बक्री का दूद केवल सेहत को नहीं बलकि सौंदरिक को भी कई तरह से फाइदे पहुचाता है लेहाद आज हम आपको बक्री के दूद से होने वाइले फाइदों के बारे में बताने जा रहे हैं नमश्कार मैं हूं मुहमद आसिव दुलार और आप देख रहे हैं न्यूस्ट्रेम नेशन की खास पेशकर्ष सेहतनामा बक्री का दूद प्री बायोटिक एंटी इंफेक्शन और एंटी ऑक्सिदेंट से भरपूर होता है इसमें विटामिने, प्रोटीन, कैल्शियम, आइरन, मैगनीशियम, फासफोरस, पोटेशियम और सोडियम समेथ कई पोशक तत्व पाये जाते हैं बलड में प्लेटलेट्स काउंट को बढ़ाने में बक्री का दूद का दूद काफी मददगार साबित होता है डेंगू और चिकिनगुनिया होने के हालात में भी गिरती हुई प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए बखरी के दूद का सेवन करना काफी फाइदे मन्द है इस दूद में सिलेनियम नाम का तत्व पाये जाता है जो प्लेटलेट्स काउंट को बढ़ाने में मदद करता है बखरी के दूद का सेवन हड्डियों को मदबूत करने में भी मदद करता है बखरी के दूद में काफी मात्रा में कैलशियम पाये जाता है साथ ही कुछ माता में मैगनीशियम और फासफोरस भी होता है जो हड़ियों को मजबूत बनाता है शरी में आने वाली सूजन को कम करने में भी बकरी के दूद का सेवन करना फाइदे मन्द है ये दूद एंटी इंफेक्शन और एंटी ऑक्सिदेंट गुणों से भरपूर होता है जिसकी वज़ाते शरीर की सूजन कम हो जाती है बालों को रूखे फन से छुटकारा दिलाने, चमक और मजबूती को बढ़ाने के लिए आप बकरी के दूद का इस्तेमाल अपने बालों में कर सकते हैं इसके लिए शैंपो करने के करीब आधा घंटा पहले बकरी के कच्चे दूद को जड़ों और बालों में अच्छी तरह से लगाकर 10 मिनट तक मसाज करें फिर शैंपो कर लें, इससे बालों का तूटना ज़ड़ना भी कम होगा चेहरे की स्किन को सौफ्ट ग्लूइंग बनाने के लिए आप बकरी के कच्चे दूद का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके लिए कुछ दिनों तक रोज़ाना बकरी का ताजा और कच्चा दूद कौटन बॉल के जरीए अपने चेहरे पर लगाएं चेहरे पर दूद का एक राउंड लगाने के दो मिनट बाद दूसा राउंड लगाएं फिर तीसरा राउंड लगाएं इसके बाद हलके हाथों से पांच मेट तक चेहरे को मसाज करें फिर चेहरे को ठंडे पानी से धोलें आप अपने चेहरे में काफी बहतर बतलाओ देखेंगे आपको हमारी ये पेशकस कैसी लगी इसके बारे में कमेंट शेक्शन में जरूर बताएं अगर आप हमारी ये खबर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो इसको लाइक और फॉलो करें और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सबस्क्राइब करके बेल आइकन सरूर दबाएं नमस्कार